नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आईटीबीपी पशु परिवहन प्रैक्टिस सेट दो। तो आज हम 25 क्वेश्चन जीके के आपके डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आईटीबीपी पशु परिवहन, आईटीबीपी टेलीकॉम और ट्रेडमैन वाले सभी बच्चों के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाले हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का सीरीज़ रहेगा बच्चों, और हम आप सभी लोगों के लिए पूरा एक मंथ तक, एक मंथ तक हम आपको पूरा 25-25 क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट हम आपके सामने लेके आएंगे। पहला प्रश्न है बच्चों, कौन सा देश दक्षिण एशियाई मुक्त व्यापार क्षेत्र का हिस्सा नहीं है? तो आपके ऑप्शन है चीन, श्रीलंका, भूटान, भारत। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, चाइना हो जाएगा, ए ऑप्शन। अगला है, 1916 में महात्मा गांधी ने दमनकारी बागान व्यवस्था के खिलाफ किसानों को संघर्ष के लिए प्रेरित करने के लिए डैश का दौरा किया। तो ये डांडी है, साबरमती या चोरा चोरी कांड या चंपारण। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका भाई चंपारण के लिए दौरा किया था उन्होंने, ठीक है। अगला है, पश्चिम बंगाल में कुल संसदीय सीटें कितनी है भाई, आपको बताना है। बयालीस है, दो है, चालीस है या चौदह है। तो सही आंसर आपका सी हो जाएगा, कितनी है, फोर्टीन, ठीक है। तो जल्दी जल्दी इस प्रैक्टिस सेट को हम सॉल्व करेंगे। आप भी कॉपी पेन लेके बैठ जाइए और अपना स्कोर बताइएगा कितने आपको आते थे, कितने नहीं आते थे, ठीक है। अगला है, निम्नलिखित में से ग्रैमी पुरस्कार 2022 वर्ष का एल्बम ऑफ द ईयर विजेता, तो ये भाई किसको चुना गया है, यहाँ पे देख सकते हैं, कॉम्पटन दो हज़ार चौदह, दो हज़ार चौदह फॉरेस्ट हिल्स ड्राइव या जॉन बेटिस्ट द्वारा वी आर या pink print, the pink print. तो किसे मिला है भाई ये, सी ऑप्शन को मिला है, यानी जॉन बेटिस्ट द्वारा वी आर को मिला है। अगला है, हुमायूं का मकबरा कहाँ है, ठीक है। तो हुमायूं का मकबरा कहाँ पे है भाई आपका, हैदराबाद में नहीं है, मुंबई में भी नहीं है, कोलकाता में भी नहीं है, और आपका सही आंसर हो जाएगा नई दिल्ली, ठीक है। और आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ, नई दिल्ली से पहले भारत की राजधानी क्या थी, ठीक है। और दिल्ली के, दिल्ली को, दिल्ली का जो डिजाइन है, दिल्ली, दिल्ली जो आपकी राजधानी है, तो उसकी जो सिटी का जो डिजाइन है वो किसने, किस शासक ने किया था, या ये कह लो कि किसने किया, ठीक है। तो ये आप कमेंट बॉक्स में बताएगा। अगला है, बेंटिंग और जुआ भारत के संविधान की सातवीं अनुसूची में दी गई है, सूची में सूचीबद्ध है। सूचीबद्ध कौन सा है, केंद्रीय है, विश्व है, समवर्ती है, राज्य है। तो भाई इसका सही आंसर राज्य हो जाएगा, राज्य सूची में ये अंकित है। पोटेशियम की खोज किसने की थी भाई, आपको बताना होगा। हम्फी ड्रवी ने या विल ग्रेट्स या एलम ट्यूरिंग या टीम बर्नर्स-ली। भाई ये जो टीम बर्नर्स-ली है ना, ये इसने डब्लू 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 जिसे आप कहते हैं ना वर्ल्ड वाइड, ठीक है, वर्ल्ड वाइड वेब जो होता है, तो ये डब्लू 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 की खोज जो है टीम बर्नर्स टीम बर्नर्स ली ने की थी, ठीक है, आपको ये चीज़ बता दी मैंने। अगला है अल्पकालीन सीमांत लागत वक्र आकार कैसे होते हैं, ठीक है, तो ये आपका यू प्रकार का होता है, यू आकार, यू शेप का होता है। किस प्रकार का होता है? यू शेप का। अगला है बच्चों, कौन सा प्रमुख अजैव कारक नहीं है? अजैव कारक बताना है आपको, ठीक है, नॉन बायो नॉन बायोटिक, ठीक है, तो नॉन बायोटिक आपका एयर हो जाएगा, ठीक है। वाटर टेम्परेचर ये सब क्या है आपके जैव है, ये जैव वाले हैं, तो अजैव वाला आपका वायु हो जाएगा, वायु, ठीक है। तो आपको अच्छे से समझा दे रहे हैं। थर्टी फोर का नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फाइव आपका, गलने की प्रक्रिया को प्रोसेस ऑफ मेल्टिंग क्या होता है? प्रोसेस ऑफ मेल्टिंग, तो भाई प्रोसेस ऑफ मेल्टिंग जो पी ओ एम होता है उसे हम स्मेल्टिंग कहते हैं, प्रगलन। क्या कहते हैं बच्चों? Smelting, S M E L T I N G, smelting, smelting होता है प्रगलन विधि, ठीक है। वाष्पीकरण को वेपराइजेशन, क्रिस्टलीकरण को क्रिस्टलाइजेशन, ठीक है, और ये लेपिन कोटिंग पॉइंट होता है, ठीक है, कोटिंग पॉइंट। अगला देखेंगे अम्ल और क्षारक की अभिक्रिया के लवण के साथ क्या बनता है? भाई क्या बनता है, इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, क्या बनता है? हाइड्रोजन गैस, पानी या कार्बन डाइऑक्साइड या ऑक्सीजन। तो इसका आंसर सभी बच्चे जो भी तैयारी कर रहे हैं, देखिए जीके का पोर्शन आपके आईटीबीपी के एग्जाम के लिए ना बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। जीके का, जीके के साथ साथ आपको मैथ पे भी फोकस करना पड़ेगा। जीके और मैथ ये दो सब्जेक्ट आपको अच्छे से करके रखने हैं। वैसे तो सभी है, पर इन दो, ये दो टॉपिक से आपको अच्छे क्वेश्चन मिल, देखने को मिलने वाले हैं, ठीक है। अगला है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में फलन तर्क के रूप में पारित मानों में से सबसे बड़े मान को क्या कहते हैं? तो भाई सबसे बड़े उसको क्या कहते हैं? एक बच्चा कॉमन सेंस लगाएगा, सबसे बड़ा पूछ रहा है तो मैक्सिमम है यहाँ एम ए एक्स। तो इससे भी ऐसे भी कुछ कुछ क्वेश्चन ऐसे रहते हैं जो ट्रिकी टाइप रहते हैं, आप मैक्स पे लगा दो, ठीक है, मैक्स मैक्स ही आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला है वाहनों के पार्श्व दर्पण, साइड मिरर में किस प्रकार के दर्पण का प्रयोग किया जाता है? भाई वाहन में आपको पता है बच्चों उत्तल लेंस यानी कॉन्वेक्स मिरर का यूज होता है, ठीक है। यदि किसी वस्तु का द्रव्यमान साठ के जी है, ठीक है, अगर कोई वस्तु है, ठीक है, उसका जो मास है, मास कितना है, सिक्सटी के जी का है, सिक्सटी के जी का, तो चंद्रमा पर उसका द्रव्यमान या चंद्रमा पर उसका वजन कितना हो जाएगा? तो चंद्रमा पर उसका वजन कितना बेटा, सौ न्यूटन हो जाता है, सौ न्यूटन याद रखेंगे। अगर आप पृथ्वी पर हैं, आप ध्रुव पर जा रहे हैं, पोलर पर, पोलर पर जा रहे हैं आप, और आप यहाँ पे फिफ्टी के जी है ना, तो आपका यहाँ पे मान क्या है, जीरो हो जाएगा, क्योंकि यहाँ वैक्यूम है, निर्वात है, तो ठीक है, निर्वात में आप हल्के हो जाएंगे, आपका वेट कम हो जाएगा। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान से समझनी है। अगला है टीनिया, फीताकृमि, फेसियोला, पर्ण कर कृमि किस संघ के उदाहरण है? भाई बायोलॉजी से क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, इसका आंसर बताएंगे बच्चों। आर्थ्रोपोडा होगा, एनिलिडा होगा, सिलेंट्रेटा होगा या प्लेटी हेलमिनिथीज होगा। प्लेटी हेलमिनिथीज आपका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी। अगला है यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा व्यावसायिक उत्पाद जिलेडियम और ग्रेसिलीरिया से मिलता, जिसका उपयोग सूक्ष्म जीवियों के संवर्धन में तथा आइसक्रीम और जेली बनाने की प्रक्रिया में किया जाता है? तो भाई इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? एगार। क्या हो जाएगा भाई? एगार। अगला है मैंजीफेरा इंडिका आम यानी सोलनम ट्यूबरोसम आलू और पैंथेरा लियो शेर का वैज्ञानिक नाम है। तो ये शब्द जो है इंडिका ट्यूबरोसम और लियो किस श्रेष्ठ स्तर पर प्रतिनिधित्व करते हैं, यानी कि जो इनकी जो ये उपनाम या वैज्ञानिक नाम है तो ये किस स्तर पर है? तो इसे जाति संकेत में आता है, द्विपदनाम पद्धति पे आता है, या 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 हो जाएगा आपका ये वर्गिकी पदानुक्रम, ठीक है, या हो जाएगा वर्गक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्यारे बच्चों, जो भी ऑप्शन ए दे रहा है वर्गक कैटेगरी में आते हैं तो वो सही है बिल्कुल। अगला है राष्ट्रीय राजमार्ग एक ए यानी वन ए लेह को डैश दर्रा होते हैं, यह कश्मीरी घाटी से जोड़ता है। भाई आपको पता होना चाहिए खैबर मार्ग, नाथुला, काराकोरम या जोजिला, तो ये जोजिला पास से जुड़ा है, ठीक है, एक वन ए वन ए लेह को, ठीक है। अगला है डैश डैश के बाद हिमालय दक्षिण की ओर एक तीखा मोड़ बनाते हुए भारत की पूर्वी सीमा के साथ फैल जाता है। बच्चों क्या फैल जाता है? नेपाल सीमा, भूटान सीमा, जोजिला या दिहांग महूखंड। तो ये दिहांग मिहुखंड आपका फैलता है। अगला क्वेश्चन है 45 का, बहुत ही प्यारा प्रश्न है ये 45 वाला। ईरान डैश इराक और वर्तमान तुर्की का शासक लेमूर के परवर्ती थे, तो किस शासक के परवर्ती थे? तो ये आपके राजपूत ऑप्शन है, खिलजी है, तुगलक है या मुगल है। तो इसका सही आंसर मुगल हो जाएगा। खिलजी वंश के संस्थापक अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है। गयासीदुन गयासीदुन तुगलक, जो गयासीदुन तुगलक है ये तुगलक वंश के वंशज शासक थे या वंशज थे, ठीक है। अगला देखेंगे 1930 में डैश की गिरफ्तारी के लिए पेशावर की सड़कों पर उग्र प्रदर्शन हुए। तो भाई इसका आंसर भी आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ये दो क्वेश्चन आपके लिए हमने इस वीडियो में रखे हैं, इन दो क्वेश्चन का आप सही जवाब देंगे 46 का, ठीक है। अगला देखेंगे, जब कोई निचली अदालत अपने अधिकार का अतिक्रमण करके किसी मुकदमे की सुनवाई करती है तो ऊपर की अदालतें उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय उसे ऐसा करने से क्या डैश डैश जारी करती है। तो भाई ये क्या होता है? बंदी प्रत्यक्षीकरण है, परमादेश है, अधिवेश है, अधिषेध है या अधिकार पृथक। तो ये क्या हो जाएगा? प्रतिषेध। सही आंसर आपका ऑप्शन सी प्रतिषेध हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे, व्यापार संघ भारत के संविधान की सातवीं अनुसूची में दी गई है, डैश डैश सूची में सूची क्रमबद्ध है, तो केंद्रीय है, विश्व है, समवर्ती है, राज्य है। तो आपका सही आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन बेटा, राज्य हो जाएगा, ठीक है। 49 है, एक आगत का डैश डैश प्रति इकाई आगत के परिवर्तन के कारण जो निर्गम में परिवर्तन होता है जब सभी अन्य आगत स्थिर रहें तो उसे कहा जाता है। देखिए एक होता है निर्गत और एक होता है निर्गम, यानी आउटपुट इनपुट को ही ये कहा जाता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा भाई आपका सीमांत उत्पाद। क्या हो जाएगा भाई? सीमांत उत्पाद, ठीक है।
मार्जिनल वो भी कह सकते हैं आप इसे प्रोडक्ट, ठीक है। विनिमय दर देशी मुद्रा के रूप में विदेशी मुद्रा की एक इकाई की कीमत होती है। डैश डैश जो विनिमय दर होता है, एक्सचेंज रेट होता है, देशी मुद्रा के रूप में जो फॉरेन करेंसी की एक इकाई की कीमत होती है वो किसके, वो किसकी होती है, सांकेतिक की होती है, सांकेतिक विनिमय दर की। वास्तविक नहीं होगा, निश्चित नहीं होगा, कृत्रिम नहीं होगा। तो I hope आपको हमारा पढ़ाने का तरीका और क्वेश्चंस का लेवल आपको अच्छा लगा है बच्चों। और जिन बच्चों का 25 में से 25 में से अगर 18 से 22 तक बन रहा है वो बच्चे का प्रैक्टिस अच्छा चल रहा है। और ये प्रैक्टिस सेट बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी लगभग आपको 18 प्रैक्टिस सेट और करवाएंगे हम 25, ठीक है, पच्चीस, पच्चीस क्वेश्चन के 18 प्रैक्टिस सेट बहुत होते हैं जीके के लिए, ठीक है। तो आप सभी लोग बने रहिए चैनल पर, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। मिलता हूँ जल्द ऐसी ही अच्छे क्वेश्चंस के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।